हे ब्यूटीफुल सॉल्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत खुश होंगे, सब कुछ बहुत बढ़िया चल रहा होगा। और अभी 2023 में कुछ ही दिन बचे हैं, I think 15-16 दिन ही बचे हैं। सो गाइज़, क्या आप रेडी हैं 2024 को वेलकम करने के लिए? क्या आप एक्साइटेड हैं न्यू ईयर में एंटर करने के लिए, अपने सारे गोल्स के साथ, अपनी सारी विश लिस्ट के साथ इस नए ईयर को स्टार्ट करने के लिए? सो गाइज़, 2024 में जाने के पहले हम 2023 के लिए अगर हमारे कुछ भी negative emotions हैं या कोई भी ब्लॉकेजेस बचे हुए हैं, कोई भी नेगेटिव एनर्जीज बची हुई हैं, तो क्या आपने उसे पूरी तरह से हील कर लिया है? अभी अपना Emotional Frequency टेस्ट करते हैं। ओके, सो अपने वो फ्रेंड्स जो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हैं या आपके बहुत वो कज़न्स जो बहुत सक्सेसफुल हैं, हैप्पीली मैरिड है या सेटल्ड हैं, जो अपनी लाइफ में, अपने करियर में बहुत अच्छा कर रहे हैं, उनके बारे में सोच कर देखिए आपको कैसा फील होता है। क्या आपको कंपैरिजन फील होता है? क्या आपको जेलसी फील होती है? क्या आपको खुद के लिए हेल्पलेसनेस वाली फीलिंग आती है? या फिर आपके अंदर और भी कुछ भी negative emotions फील होते हैं? अगर आपके अंदर कोई भी फियर है, रिग्रेट है, हेट्रेड है, जेलसी है, कंपैरिजन है या कोई कंपटीशन को लेकर कोई भी नेगेटिव फीलिंग है, अगर आपके अंदर कोई भी नेगेटिव इमोशन, कोई भी नेगेटिव एनर्जीज हैं, तो आपको हीलिंग की ज़रूरत है। इन सारे negative emotions के साथ अगर आप न्यू ईयर में एंटर करेंगे तो आप फिर से वही सेम पैटर्न्स को, सेम एक्सपीरियंसेस को, सेम सिचुएशंस को अट्रैक्ट करेंगे जो आपको सेम ही फील कराएगी। अगर आपके अंदर फियर है, अगर आपके अंदर किसी भी तरह का कुछ भी रिग्रेट वाली फीलिंग आ रही है, कोई भी पेन है या किसी भी तरह का आ, कोई भी लोनलीनेस वाली फीलिंग है, तो आप सेम ही चीज़ों को अट्रैक्ट करेंगे जो आपको और भी ज़्यादा ऐसे ही negative emotions फील कराएगी। तो अगर आप पूरा साल भर आपने इतनी सारी प्रैक्टिसेस की हैं, इतने सारे आपने हीलिंग सेशंस ज्वाइन किए होंगे, सो गाइज़ अगर उसके बाद भी आपको लगता है कि कहीं पर आपकी हीलिंग नहीं हुई है, तो अभी भी आपके पास टाइम है, आप अपने सारे इमोशंस को अच्छे से हील करिए और एक नई पॉजिटिव फ्रेश एनर्जी के साथ न्यू ईयर में एंटर करिए, जिससे नेक्स्ट ईयर के लिए आपने जो भी अपने गोल्स डिसाइड किए हैं, अगर आपने अभी तक नहीं किए हैं तो आप उन्हें लिखिए, क्या-क्या गोल्स हैं आपके न्यू ईयर के लिए, क्या-क्या आपकी विशेज़ हैं, अपनी विश लिस्ट बनाइए और उन सभी के लिए आप एक फ्रेश माइंड के साथ न्यू ईयर में एंटर करिए।
सो गाइस 15 डेज़ का एक चैलेंज दे रही हूँ मैं आपको, एक चैलेंज एक्सेप्ट करिए और 15 डेज़ के लिए आपको डेली अपने सारे negative emotions को वन बाय वन सबको हील करना है, जिससे कि न्यू ईयर जब स्टार्ट हो तो आपकी सारी नेगेटिव एनर्जीज पहले से ही क्लीन हो। एंड इसके लिए मैं आपको एक न्यू प्रेयर बता रही हूँ कि आप होओपोनोपोनो कैसे कर सकते हैं। आपको बस इतना करना है कि अपनी आइज़ क्लोज करनी है एवरी डे, एक नेगेटिव इमोशन लीजिए और बोलिए मेरे अंदर ये जो नेगेटिव इमोशन है मैं इसे अभी क्लीन कर रही हूँ। I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. मेरे अंदर ये जो हेट्रेड वाली फीलिंग है इसे मैं अभी क्लीन कर रही हूँ। I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. मेरे अंदर जो जेलसी वाली फीलिंग है इसे मैं अभी क्लीन कर रही हूँ। I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. मेरे अंदर जो भी पेन वाली फीलिंग है उसे मैं अभी क्लीन कर रही हूँ। I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. इस तरह से आप अपने सारे negative emotions को रिलीज़ करिए डे बाय डे। एक दिन में एक इमोशन के लिए करिए आप, और उसके बाद 108 बेसिक होओपोनोपोनो चैंट करिए। आप खुद फील करेंगे आपके सारे negative emotions ऑटोमेटिकली रिलीज़ हो जाएंगे और ये करके आपको खुद बहुत अच्छा लगेगा। सो, इस तरह से करिए डेली होओपोनोपोनो और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको कितना चेंज फील हो रहा है, कैसा लग रहा है आपको, आपके negative emotions release हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। और अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। सो गाइज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।